हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग इस वीडियो में cgl 2023 tier 1 maths के पेपर को आज हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे, जो कि 17 July 2023 के 4th shift का पेपर है। उस सभी सारे 25 सवालों को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि इस सारे 25 जो सवाल पूछे गए हैं, इस सवाल को आपको एग्जाम में कैसे सॉल्व करना चाहिए या फिर सही अप्रोच क्या होना चाहिए, उस सभी के बारे में आज हम लोग इस वीडियो में आप जानेंगे। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर बने रहिए, बने रहिएगा। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर ही सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक भी कर दें। चलिए देखिए पहले क्वेश्चन को, ये पाई चार्ट का पहला क्वेश्चन है। देखिए दी गई पाई चार्ट को देखना है और आपको आंसर देना है। क्वेश्चन में कहा गया है यदि छात्रवृत्ति का भुगतान दान फंड से किया जाना है तो इस उद्देश्य के लिए उपयोग किए गए दान फंड का प्रतिशत कितना है, दान फंड कितना प्रतिशत यूज हुआ है। देखिए यहाँ पर डोनेशन का दिया है 35%। देखिए तो डोनेशन 35% है, इसी 35% में से यूज किसमें करता है, स्कॉलरशिप में। ठीक है, स्कॉलरशिप में पै-, 26% का ये इस्तेमाल कर लिया जाता है। क्वेश्चन में पूछा गया है कि दान फंड से जो यूज हुआ है स्कॉलरशिप छात्रवृत्ति के लिए पैसा दिया गया है, तो छात्रवृत्ति का जो परसेंटेज है दान फंड का कितना है, तो 26 बट्टे आपको 35 निकालना है। इसको 100 से मल्टीप्लाई कर दिए, जो आपका आंसर आएगा वही आपका आंसर होगा। देखिए 7 से काट लीजिए, सॉरी 5 से काट लीजिए और इसको काट लीजिए, तो हो जाएगा 20। ठीक है, तो आपका हो गया पाँच सौ बीस बट्टे सेवन। इसको आप डिवाइड कीजिए सात सत्ते उनचास, फिर आ जाएगा आपका तीस, सात चौका अट्ठावन, सेवेंटी फोर पॉइंट समथिंग, जो कि ऑप्शन नंबर एक ही मतलब थर्ड में दिया हुआ है, थर्ड। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 2, काफी ही शानदार सवाल है। देखिए कहा गया है भाग का एक प्रश्न है, उसमें क्या है कि प्रश्न है जिसमें प्रांजल ने गलती से भाज्य के जगह के रूप में एक संख्या ली जो मूल भाज्य से 10% अधिक है। मतलब देखिए अगर भाज्य क्या था कि 10% अधिक था, पहले ओरिजिनल अगर मान लेते हैं, अगर आप 10 था तो गलती से क्या ले लिया, या 11 ले लेता है। फिर क्या कहा क्वेश्चन में, क्या कहा गया, उसने गलती से भाजक के रूप में एक संख्या ली जो मूल भाजक से 25% अधिक है। देखिए भाजक के रूप में क्या है, एक संख्या ली, मतलब 25% अधिक का मतलब एक बट्टे चार, मतलब च-, अगर 4 लेना था लेकिन गलती से क्या ले लिया उन्होंने, 5 ले लेता है। ठीक है, आगे में क्वेश्चन में कहा गया यदि भाग के मूल प्रश्न का सही भागफल 25 था और शेषफल 0 था, तो यह मानते हुए कि उसकी गणना में कोई त्रुटि नहीं है, प्रांजल ने कितना भागफल प्राप्त किया। देखिए आपको पता है भाज्य बराबर क्या होता है, आपको पता ही होगा, भाज्य बराबर भाजक गुने भाजक गुने भागफल प्लस शेष, ये पता है, ये पता है आप लोगों को। तो देखिए अगर भाजक अगर 4 होता, मतलब करेक्टली अगर नंबर लेता तो 4 होता भाजक, और भागफल कितना आ जाता 25, शेषफल 0 है, तो कितना नंबर तो कितना आता, मतलब भाज्य कितना होना चाहिए था तब तो भाज्य कितना होता है, देखिए पच्चीस इंटू चार एक सौ प्लस जीरो मतलब हंड्रेड, ठीक है, हंड्रेड। लेकिन हंड्रेड क्या किया, क्या इन्होंने गलतियां, हंड्रेड के जगह पर इन्होंने क्या ले लिया, दस प्रतिशत ज्यादा, मतलब एक सौ दस ले लिया है ना, ग्यारह परसेंट मतलब देखिए दस का वैल्यू एक सौ, मतलब एक का वैल्यू दस, तो मतलब एक सौ दस। अगर भाज्य इन्होंने क्या ले लिया एक सौ दस और भागफल कितना ले लिया इन्होंने पांच ले लिया। तो क्वेश्चन ही आपसे पूछा गया भागफल कितना होगा, एक सौ दस को पांच से डिवाइड कीजिए, मतलब करेक्ट आंसर क्या होगा आपका बाईस, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है, एक कॉलेज के बीस विद्यार्थी एक होटल में गए, उनमें से बीस में से प्रत्येक ने अपने भोजन पर एक सौ पचहत्तर रुपये खर्च किए और बीसवें विद्यार्थी ने बीस के औसत से उन्नीस अधिक खर्च किए, तो उनके द्वारा खर्च की गई कुल राशि ज्ञात करना है। देखिए काफी शानदार सवाल है, इसको सेकेंडों में कैसे सॉल्व कर सकते हैं। देखिए सभी लोगों ने क्या है, उन्नीस लोगों ने तो एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर रुपये तो खर्च किए ही किए, ठीक है। जो लास्ट स्टूडेंट था, बीसवां स्टूडेंट था, उन्होंने अपने हिस्से का तो एक सौ पचहत्तर रुपया खर्च किया ही, लेकिन क्या है उन्नीस रुपया अधिक खर्च किया है, मतलब ये उन्नीस रुपया क्या हो जाएगा, सभी में डिवाइड हो जाएगा, सभी उन्नीस लोगों में डिवाइड हो जाएगा। तो मतलब क्या हो जाएगा, अगर एक सौ पचहत्तर था औसत तो सभी उन्नीस रुपया में सभी उन्नीस लोगों में डिवाइड होगा, मतलब औसत कितना हो जाएगा, एक डिवाइड करेंगे तो एक आ जाएगा, मतलब एक सौ पचहत्तर न रह करके क्या हो जाएगा एक सौ छिहत्तर सभी का औसतन खर्च होगा। तो पूछा गया है कुल खर्चे कितने होंगे, तो एक सौ छिहत्तर इंटू बीस कर लीजिए, तो इसको मल्टीप्लाई करिए कितना हो जाएगा पैंतीस सौ बीस। ये तो एक था, आपको समझने पर डिपेंड करता है कि आप कितना अच्छे से जल्दी, कितना जल्दी क्वेश्चन को समझ लेते हैं और कितना आसानी से सॉल्व कर लेते हैं। या तो इसका एक बेसिक मेथड भी है, बेसिक से भी सॉल्व कर सकते हैं। बेसिक क्या है तो आपको देखिए पता है कि देखिए अगर मान लेते हैं औसत हम लोगों का एक्स है, ठीक है, देखिए उन्नीस लोगों ने एक सौ पचहत्तर रुपया खर्च किया, ठीक है, प्लस औसत कितना है, लास्ट बच्चे क्या है एक है, एक का क्या है औसत एक्स है, तो उससे उन्नीस रुपया ज्यादा खर्च करता है, डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा हमारा ट्वेंटी, ये हो गया औसत, औसत हम लोगों ने एक्स मान चुका है, बस इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिएगा, एक्स का वैल्यू आ जाएगा। देखिए उन्नीस इंटू वन सेवेंटी फाइव, देखिए प्लस देखिए यहाँ क्या आ जाएगा, देखिए ये हो जाएगा x plus nineteen is equal to कितना हो जाएगा ट्वेंटी एक्स। देखिए एक्स चला जाएगा इधर तो कितना हो जाएगा नाइनटीन एक्स, ठीक है। देखिए ये नाइनटीन और ये नाइनटीन हो जाएगा कैंसिल, तो कितना हो जाएगा एक सौ पचहत्तर, यहाँ पर कितना हो जाएगा वन, मतलब एक सौ छिहत्तर। औसत आपका पता चल गया एक सौ छिहत्तर, एक सौ छिहत्तर को बीस से मल्टीप्लाई कर लिए, कुल राशि कितना खर्च हुआ वो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर चार को देखिए, क्या दूर खड़ा एक व्यक्ति एक हजार मीटर की ऊंचाई वाली इमारत को देखता है। देखिए एक हजार मीटर की एक ऊंचाई की एक इमारत है, ये इमारत हम लोग मान लेते हैं, ठीक है। उसके शीर्ष और जमीन के बीच का कोण, देखिए इसके शीर्ष और जमीन के बीच का कोण जो बनता है वह दिया है आपका तीस डिग्री। यदि व्यक्ति इमारत से, मतलब पूछा गया यह व्यक्ति इमारत से कितनी दूरी पर खड़ा है, ये हमें निकालना है। तो देखिए ये आप अगर ये एंगल है तो ये क्या हो जाएगा आपका लंब और ये हो जाएगा आधार, मतलब आपको पता है टेन थर्टी बराबर क्या होता है लंब बट्टे आधार। लंब कितना है एक हजार, तो एक हजार, ठीक है। आधार आपको निकालना है, इसको हम लोग मान लेते हैं एक्स। आपको पता है टेन थर्टी की वैल्यू कितना होता है वन बट्टे रूट अंडर थ्री, वन बट्टे root under three is equal to एक हजार बट्टे एक्स, एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, एक्स का वैल्यू आपका हो जाएगा एक हज़ार into root under three, root three की वैल्यू क्या होता है one point seven three something three two आता है, तो अब करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा सेवनटीन, इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा सेवनटीन हंड्रेड थर्टी टू इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चार को देखिए, काफी ही मतलब सरल, मतलब सिंप्लीफिकेशन का बहुत शानदार सवाल है, बहुत ही इजी सवाल बोल सकते। देखिए A square minus B square दिया हुआ है, बट्टे में क्या दिया है ए प्लस बी। देखिए A square minus B square दिया हो और ए प्लस बी दिया है तो क्या लिखेंगे, A square minus B square को A plus B into A minus B, नीचे में क्या है ए प्लस बी, तो ए प्लस बी वाला ए प्लस बी वाला कैंसिल हो जाएगा, फिर बचेगा क्या ए माइनस बी, मतलब three point three point three five minus one point two five, इसको माइनस कीजिए कितना हो जाएगा two point one zero, two point one zero option number चार इसका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर छः को देखिए, समय और कार्य का क्वेश्चन है। पंद्रह पुरुष, देखिए पंद्रह पुरुष, पंद्रह पुरुष को मान लेते हैं पंद्रह एम, इक्कीस ओमेन, ठीक है, एक साथ मिलकर कार्य को छप्पन दिन में समाप्त करता है, ठीक है, जबकि बारह पुरुष चौबीस ओमेन काम कितने दिन में करता है, चौंसठ दिन में। ठीक है, क्वेश्चन में क्या कहा गया है, अट्ठारह पुरुष और चौबीस महिला एक साथ मिलकर के उसी कार्य को करने में कितना समय लगेगा। देखिए इसको काटिए, आठ से काटिए, आठ सात छप्पन, आठ ही आठ ही चौंसठ, ठीक है, अब नहीं कटेगा, इसको आप क्या करना है, आप इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, इसे काटिएगा, देखिए इधर तीन से निकालिएगा, देखिए इधर तीन से काट दीजिए इसको, तीन से इसको काट दीजिए, देखिए तीन से हो जाएगा पाँच, ये हो जाएगा सात या इक्कीस, देखिए अब कितना हो जाएगा सात पाँच पैंतीस, पैंतीस एम प्लस उनचास ओमेन इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, देखिए यह है आठ चौका बत्तीस एम प्लस चौंसठ ओमेन, तो देखिए इस बत्तीस एम को इधर ले कितना हो जाएगा थ्री एम, इस चल जाएगा इधर, तो ये कितना हो जाएगा आपका आ जाएगा फिफ्टीन, ये ना चौंसठ माइनस उनचास मतलब फिफ्टीन डब्लू, मतलब एक मैन इज इक्वल टू कितना हो जाएगा फाइव ओमेन। ये होगा एक मैन जहां भी है उसको हम फाइव ओमेन पुट कर लीजिए। देखिए एक मतलब अठारह पुरुष का मतलब क्या हो जाएगा नब्बे महिलाएं, नब्बे महिलाएं प्लस चौबीस मतलब एक सौ चौदह महिलाएं मिलकर के काम को कितने दिनों में करेगा। तो आप देखिए क्वेश्चन में इसको कन्वर्ट कर लीजिए। देखिए पंद्रह पुरुष और इक्कीस महिलाएं, पंद्रह पुरुष का मतलब कितना हो जाएगा पचहत्तर महिला, पचहत्तर प्लस इक्कीस मतलब कितना हो जाएगा आपका छियानवे महिला छप्पन दिन में कर सकता है, मतलब छियानवे महिला छप्पन दिन में करता है तो एक सौ चौदह महिलाएं कितने दिनों में करेगी। ये है आपका, इसको आप सॉल्व कर लीजिए, आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर फोर आ जाएगा। ठीक है, समझ गए होंगे। इस तरह सॉल्व इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते थे। क्वेश्चन नंबर सेवन को देखिए, ये भी समय और कार्य का है। ए जो है, ए सात दिन में बीस परसेंट काम को कंप्लीट करता है, मतलब ए जो है बीस परसेंट का मतलब क्या, वन बट्टे फाइव, वन बट्टे फिफ्थ काम को, वन फिफ्थ काम को सात दिन में करता है, मतलब पूरे काम करने में कितना समय लगेगा पैंतीस दिन। ठीक है, बी जो है सात दिन में पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट का मतलब वन बट्टे फोर, मतलब एक चौथाई काम को का, एक चौथाई काम को बी सात दिन में करता है, मतलब पूरे काम को अट्ठाईस दिन में करेगा। यदि वे अकेले कार्य करते हैं।
ठीक है, बी के लिए दे दिया है, यदि वे एक साथ कार्य करते हैं तो सात दिन में कार्य कितना प्रतिशत पूरा कर सकते हैं। देखिए पहले तो हम दोनों को क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे, ठीक है। तो आप ले लीजिए, देखिए सात पाँचे और सात चौके, मतलब आपको कितना हो जाएगा, एक सौ चालीस आपका हो जाएगा एलसीएम, ठीक है। एक सौ चालीस एलसीएम हो जाता है। तो देखिए ए की एफिशिएंसी कितनी होगी, ए को ए की कार्य करने की क्षमता एक सौ पैंतीस, सॉरी एक सौ चालीस बट्टे पैंतीस मतलब चार, बी को कार्य करने की क्षमता कितना हो जाएगा, एक सौ चालीस बट्टे अट्ठाईस मतलब पाँच, ठीक है। अब कहा गया है यदि वे साथ में कार्य सात दिन तक करता है, सात दिन का मतलब एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा, पाँच प्लस चार मतलब नौ यूनिट, सात दिन में कितना करेगा, इंटू सेवन मतलब सिक्सटी थ्री यूनिट सात दिन में करता है। तो पूछा गया कितना प्रतिशत इन्होंने काम को किया, एक सौ चालीस में से तिरसठ यूनिट काम को करता है, तो ये कितना प्रतिशत काम हुआ, ये आपका परसेंटेज में इसको आप कन्वर्ट कर लीजिए आपका कर। तो आप इसको देखिए काट लीजिए, नौ से अगर आप इसको काटते हैं, सॉरी सात से काटते हैं, सात नमा तिरसठ सात बीस, ये देखिए ये हो जाएगा कितना नाइन्टी बट्टे टू मतलब फोर्टी फाइव प्रतिशत इन्होंने सात दिन में काम को कंप्लीट करता है। ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर आठ में देखिए अलजेब्रा का सवाल है, एक्स प्लस वन बट्टे एक्स का वैल्यू टेन है, x power four plus one बट्टे एक्स पावर फोर का मान निकालना है। आपको पता है एक्स स्क्वायर प्लस वन बट्टे एक्स स्क्वायर निकालना होगा तो क्या होगा, टेन का स्क्वायर मतलब हंड्रेड माइनस टू करना पड़ेगा यही, ठीक है। फिर अगर हम इसी को स्क्वायर कर लेंगे, इसी का स्क्वायर कर लेंगे तो x power four plus one बट्टे एक्स पावर फोर आ जाएगा आपको, मतलब नाइन्टी एट का स्क्वायर माइनस टू। आपको पता है नाइन्टी एट का स्क्वायर कैसे करते हैं, कितना है ये हंड्रेड में से दो कम, इसका मतलब क्या हो जाएगा, तो नाइन्टी एट में से दो माइनस कर देंगे तो नाइन्टी सिक्स और दो का स्क्वायर कर लेंगे तो जीरो फोर माइनस टू, ठीक है, मतलब ninety six hundred four minus two मतलब नाइन्टी सिक्स हंड्रेड टू आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन को देखिए, दस सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्ताखंड केंद्र पर जो कि है साठ डिग्री कोण बनता है तो उसका क्षेत्रफल, मतलब त्रिज्यखंड बनता है साठ डिग्री का तो उसका क्षेत्रफल निकालना है। क्या होता है, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल पाई स्क्वायर थीटा बटे थ्री हंड्रेड सिक्सटी, कुछ भी नहीं करना है। देखिए पाई का वैल्यू आप पुट कर सकते हैं three point one four, radius आपको दिया हुआ है दस मतलब एक सौ हो जाएगा, और थीटा आपको दिया है सिक्सटी बटे थ्री हंड्रेड सिक्सटी, देखिए वन बाई सिक्स हो जाएगा ये, तीन सौ चौदह को एक सौ मल्टीप्लाई कर देगा कितना होगा तीन सौ चौदह बटे छः। अब इसको डिवाइड कर लीजिए तो छः छः पंचे तीस हो जाएगा, चौदह सात छः दूनी बारह, फिफ्टी टू पॉइंट समथिंग एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है, तो आपका ऑप्शन नंबर चार करेक्ट होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। देखिए काफी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। ऑप्शन ए को देखिए, दो वृत्त की परिधि का अनुपात उनकी त्रिज्याओं के अनुपात के बराबर होता है। देखिए अगर एक को रेडियस मान लेते हैं आर वन, दूसरे को मान लेते हैं are to, तो कहा गया परिधि का अनुपात क्या होता है, परिधि का अनुपात two pi R one बट्टे क्या हो जाएगा सेकंड वाले का टू पाई are to. देखिए two pi two pi constant number होता है तो इसका रेशियो क्या हो जाएगा आर वन बट्टे are to, मतलब दो परिधि के दो परिधि का जो अनुपात होगा, दो, दो वृत्त का जो अनु, परिधि का जो अनुपात होगा उनके त्रिज्या के अनुपात का बराबर होगा। मतलब ये करेक्ट आंसर है, मतलब करेक्ट है। आपसे पूछा है गलत वाले, तो गलत वाले चूज, चूज करेंगे हम लोग। देखिए थर्ड ऑप्शन देखिए, वृत्त जो है एक दूसरे के सर्वांगसम होते हैं यदि उनकी त्रिज्याएं समान होगी। अगर दोनों त्रिज्याएं समान होगी तो वो हमेशा सर्वांगसम होगी, ये भी कथन क्या है, सत्य है। वृत्त की जीवा पर देखिए अगला लाइन देखिए, ऑप्शन नंबर चार को क्या कहा गया है, ऑप्शन चार में कहा गया है वृत्त की जीवा, देखिए वृत्त की जीवा ये हो गया, जीवा पर केंद्र से खींचा गया लंब, देखिए केंद्र से खींचा गया लंब जो क्या है इस लाइन को हमेशा, ये कॉर्ड इसको बोलते हैं हम लोग, इसको हमेशा क्या है दो ही विभाजित करेगा, मतलब दो इक्वल पार्ट में बांटेगा। ये भी कथन क्या है बिल्कुल सही है। तो मतलब ऑप्शन नंबर दो गलत दिया होगा, तीन सही होगा तो ऑप्शन दो गलत दिया होगा। लेकिन देखते हैं ऑप्शन दो गलत कैसे है। देखिए त्रिज्या क्या है, वृत्त की सबसे लंबा जीवा होती है। देखिए वृत्त की सबसे लंबी जीवी क्या होती है, जो वृत्त को आधे दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, व्यास बोलते हैं। ठीक है, इसको हम लोग व्यास बोलते हैं और व्यास का जो आधा करते हैं तब जाके त्रिज्या आता है। मतलब ऑप्शन नंबर दो आपका स्टेटमेंट क्या है, गलत है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह को देखना है। ए जो है काम को अठारह दिन में कर सकता है, बी जो है बारह दिन में कर सकता है, बी क्या है इस पे चार दिन काम करता है और कहा गया है how long will A take to finish the remaining work. देखिए ए जो है अठारह दिन काम को किया, ठीक है, बी क्या है फिर बारह दिन काम को करता है, दोनों का आप एलसीएम लेंगे तो छत्तीस हो जाएगा। ए की क्षमता कितनी हो जाएगी, छत्तीस बट्टे अठारह मतलब दो। इसी तरह से बी की तीन। अब क्या कहा गया है, बी चार दिन काम करता है मतलब तीन इंटू चार, तीन इंटू चार काम कंप्लीट हो जाएगा, मतलब बारह यूनिट काम कंप्लीट हुआ, काम बचा कितना, छत्तीस माइनस बारह मतलब चौबीस यूनिट आपका काम बचा हुआ है। तो ये बचे हुए काम को ए कितने दिनों में कंप्लीट करेगा, चौबीस, ए की एफिशिएंसी क्षमता कितनी है, दो, चौबीस बट्टे दो मतलब बारह दिन में ये काम को कंप्लीट, बचे हुए काम को कंप्लीट कर सकता है। ठीक है, अगला सवाल अलजेब्रा से है। देखिए एक्स का वैल्यू माइनस फाइव दिया है, वाई का वैल्यू माइनस सेवन दिया हुआ है, तो पूछा गया है twenty seven x minus fifty eight x square y plus thirty one x y square minus eight y. देखिए twenty seven x cube minus eight y cube को देख के लगता है आपको, ये देखिए three x minus two y को हम लोग इसके होल क्यूब पे कन्वर्ट करने की कोशिश कर सकते हैं। देखिए three x minus two y अगर लिख लेते हैं, इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, देखिए ट्वेंटी सेवन एक्स क्यूब, फिर माइनस कितना हो जाएगा, देखिए आपको पता होगा a cube minus b cube का फॉर्मूला ए माइनस बी का होल क्यूब क्या होता है, ए क्यूब, फिर minus three a square b, मतलब देखिए minus three a square b इसको कन्वर्ट करने से कितना हो जाएगा, माइनस थ्री मतलब नौ एक्स स्क्वायर इंटू बी मतलब टू वाई मतलब नौ सत्ताईस दूनी चौवन एक्स स्क्वायर वाई होता है। कितना यहाँ पर अंठावन मतलब माइनस चार एक्स स्क्वायर वाई बच गया इसमें। फिर आगे देखिए आगे क्या होता है, plus three a b square है ना, तो थ्री थ्री जा ट्वेंटी से ट्वेंटी सॉरी थ्री थ्री जा नाइन, तीन को तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे नाइन, बी स्क्वायर मतलब टू वाई का स्क्वायर मतलब चार, नौ चौका चौका छत्तीस हो जाएगा, छत्तीस कितना हो जाएगा, छत्तीस एक्स वाई स्क्वायर है कितना यहाँ पर इकतीस, मतलब बच हमने एक्स्ट्रा यूज कर लिया है तो मतलब यहाँ पर आपको माइनस करना पड़ेगा कितना, minus five x y square, minus two y हमने इसको यूज कर चुके हैं। ठीक, ये हो गया। अब इसी में आप अपना वैल्यू एक्स और वाई का पुट कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए।
माइनस थ्री एक्स की वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस पंद्रह, तो माइनस पंद्रह, और ये है माइनस, देखिए माइनस पंद्रह, ठीक, फिर माइनस देखिए सात वाई का वैल्यू दिया है दो, मतलब सात दूनी कितना हो जाएगा चौदह, माइनस चौदह माइनस माइनस कितना हो जाएगा प्लस चौदह, इसका होल क्यूब करेंगे हम लोग, ठीक। माइनस देखिए, देखिए इसमें से हम अगर माइनस एक्स वाई कॉमन ले लेंगे, एक्स वाई थोड़ा आसान हो जाएगा, तो कितना बचेगा इसमें, sorry minus only x y common लिए हैं, तो यहाँ पर ये वाई ही सिर्फ कॉमन लिए हैं, तो यहाँ पर कितना आपको बचेगा, फोर एक्स बचेगा। इसमें यहाँ पर क्या बचेगा, अगर माइनस ले चुके हैं तो plus four sorry five y बचेगा, ठीक है। इतना हम लोगों ने ले, देखिए माइनस चौदह सॉरी पंद्रह प्लस चौदह कितना हो जाएगा, माइनस वन का होल क्यूब मतलब माइनस वन, ठीक है। माइनस देखिए एक्स वाई मतलब सात इंटू पाँच मतलब माइनस माइनस प्लस हो जाएगा मतलब पैंतीस इंटू देखिए फोर एक्स, आप जो है यहाँ पर फोर एक्स वैल्यू कितना हो जाएगा माइनस पैंतीस, सॉरी फोर एक्स वैल्यू माइनस बीस और फाइव एक्स वैल्यू माइनस पैंतीस, ठीक। अब देखिए माइनस वन माइनस पैंतीस और माइनस बीस इंटू माइनस पैंतीस कितना हो जाएगा माइनस पचपन, सॉरी माइनस पचपन, ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस पैंतीस को पचपन से आप मल्टीप्लाई कीजिए, उसमें से एक माइनस कर लीजिए। डायरेक्ट क्या कर सकते हैं, आपका आंसर क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, तो देखिए देखिए नेगेटिव वाला ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो जाएगा। अब देखिए यूनिट डिजिट चेक कर लीजिए, पाँच पच्चीस माइनस एक मतलब यूनिट डिजिट कितना हो जाएगा आपका चार, चार क्या है आपका ऑप्शन नंबर थ्री में दिया हुआ है, वही सर करेक्ट होगा। या फिर पैंतीस को पचपन से मल्टीप्लाई करना बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं है, देख कर सकते हैं इसको। देखिए पैंतीस को पाँच से मल्टीप्लाई कर कितना हो एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर का पाँच आपका कितना बचेगा शेषफल पंद्रह, फिर पैंतीस को फिर तीन से करें, सॉरी पैंतीस को फिर पचपन है ये, पैंतीस को फिर पाँच करें एक सौ पचहत्तर में सत्तर जोड़ देंगे तो एक सौ बिरानवे और माइनस वन मतलब उन्नीस सौ पच्चीस माइनस एक मतलब उन्नीस सौ चौबीस आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देखिए, सिंप्लीफिकेशन का सवाल है। देखिए बोडमास का यूज किया यहाँ पर, देखिए अट्ठारह पहले क्या होता है ब्रैकेट का हम लोग यूज करते हैं, डिवाइडेड बाय कितना होगा छह दूनी बारह माइनस चार मतलब आठ, डिवाइड यहाँ पर कर लिए डायरेक्ट आठ हो जाएगा ये। फिर देखिए पाँच इंटू में कितना हो जाएगा छः माइनस तीन मतलब तीन, बस सिंपल है। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा। देखिए अठारह पाँच नब्बे, नब्बे या दो सौ सत्तर बट्टे आठ, या फिर इसको दो से काट भी सकते थे तो एक सौ पैंतीस बट्टे चार आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन को। चौदह नंबर क्वेश्चन में है किसी व्यक्ति जो है किसी यात्रा के एक भाग को नब्बे प्रतिशत नब्बे किलोमीटर प्रति चाल की स्पीड से चलता है, मतलब thirty seven point five minute में, और क्या है अस्सी किलोमीटर चाल से चौदह मिनट में तय किया जाता है, तो यात्रा की कुल दूरी निकालना है वो भी किलोमीटर में। तो दूरी बराबर क्या होता है स्पीड इंटू समय, मतलब देखिए नब्बे किलोमीटर इंटू समय कितना दिया है थर्टी सेवन पॉइंट फाइव ये मिनट में है, इसको घंटा में कन्वर्ट करने के लिए साठ से डिवाइड करना पड़ेगा, आपको घंटा में आंसर लाना है, सॉरी किलोमीटर में आंसर लाना है, ये आपको घंटा में दिया हुआ है। ठीक है, अस्सी इंटू इसका इसमें कितना लगा है चौदह, इसमें को भी साठ से आप डिवाइड कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए इसे आप सॉल्व कीजिए, देखिए जीरो से कैंसिल हो जाएगा। अब देखिए एक बार इसको काट सकते हैं पाँच से, पाँच से काटिए बारह पाँच सात, सात पाँच पाँच से सात पाँच पैंतीस, फिर पाँच पच्चीस पचहत्तर हो जाएगा यहाँ पर, ये इसको भी काटिए पाँच से बारह, ये हो जाएगा आपका सोलह, ठीक। मतलब पचहत्तर को नौ से मल्टीप्लाई कीजिए तो कितना होगा, पचहत्तर नमा छः सौ पचहत्तर, सॉरी मल्टीप्लाई कीजिए नौ पच्चीस पैंतालीस के पाँच, नौ सौ तीस पचास, छः सौ पचहत्तर हो जाएगा, ठीक, डिवाइडेड बाय ट्वेल्व प्लस ये कितना हो जाएगा, सोलह से चौदह को मल्टीप्लाई कीजिए, चौदह चौरासी चार आठ, सोलह चौदह आठ बाईस बट्टे बारह। देखिए अब इसको सॉल्व कीजिए, देखिए आपका डायरेक्ट यूनिट डिजिट से भी चेक कर सकते हैं इसको, ये हो जाएगा नौ, लास्ट में यूनिट डिजिट कितना होगा नौ, तो नौ देखिए किसका होता है, देखिए चार दूनी आठ एक नौ, यानी ऑप्शन ये करेक्ट होगा। इसको भी चेक कर लीजिए, देखिए चार दूनी सॉरी आठ दूनी सोलह पाँच इक्कीस, इसका यूनिट डिजिट वन हो जाएगा, दो दूनी चार एक पाँच, इसका यूनिट डिजिट पाँच हो जाएगा, और इसका छह दूनी बारह पाँच सत्रह, इसका कितना हो जाएगा सात हो जाएगा। मतलब एक ही ऑप्शन नौ है, अगर नहीं अगर ऑप्शन मान दो मैच कर गया तो आप इसको आप सॉल्व कर लेते, मल्टीप्लाई कर सॉरी एड कर लेते, फिर उसके बाद फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आप इस तरह से पहले आप इस तरह के सवाल को भी ऐसे बिना कैलकुलेट किए भी ऑप्शन क्लिक कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह में, यदि किसी वस्तु का विक्रय मूल्य दोगुना कर दिया जाए तो लाभ चार गुना हो जाता है, तो मूल प्रतिशत क्या होगा। देखिए अगर मान लेते हैं अगर सीपी, ठीक है, और ये मान लेते हैं हमारे पास एसपी है, ठीक है, अभी क्या है सीपी है, अगर सपोज कीजिए देखिए सीपी को एक्स मान लेते हैं और ये हो जाएगा हमारा वाई, तो अभी लाभ कितना हो जाएगा वाई माइनस एक्स। लेकिन आगे कहा गया है यदि हम विक्रय मूल्य को विक्रय मूल्य को टू वाई कर देते हैं तो कितना हो जाएगा ये लाभ कितना हो जाएगा टू वाई माइनस एक्स, ये क्या हो जाएगा लाभ क्या होता है चार गुना हो जाता है, मतलब four into Y minus X हो जाता है। तो पूछा गया है मूल लाभ प्रतिशत क्या थी, तो देखिए ये कितना हो जाएगा चार माइनस चला जाएगा उधर पे तो दो, मतलब टू वाई, इधर कितना होगा माइनस चार एक्स, ठीक, और प्लस थ्री, मतलब ये कितना हो जाएगा थ्री एक्स, मतलब आपका ये एक्स बट्टे वाई निकालना हो तो कितना हो जाएगा दो बट्टे थ्री, मतलब सीपी अगर आपका दो है और एसपी तीन है तो लाभ कितना हो जाएगा दो, और लाभ कितना होगा तीन माइनस दो, मतलब एक इंटू हंड्रेड कर दीजिएगा तो मतलब एक बट्टे दो इंटू हंड्रेड मतलब पचास प्रतिशत क्या हो जाएगा आपका लाभ होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सोलह सॉरी बारह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल दिया है बत्तीस पाई सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो त्रिज्यखंड की संगत चाप की लंबाई ज्ञात करना है। देखिए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल आपको इससे पहले भी बताया हम, पाई आर स्क्वायर थीटा बटे तीन सौ साठ इज इक्वल टू आपको दिया है थर्टी टू पाई। देखिए पाई से आपका पाई सीधा कैंसिल हो जाएगा, आपको रेडियस दिया हुआ है बारह इंटू बारह मतलब एक सौ चौवालीस, थीटा हमें निकालना है तीन सौ साठ इज इक्वल टू बत्तीस। ठीक है, अब क्या होगा तीन सौ साठ आपको इधर आ जाएगा और एक सौ चौवालीस से इसको आप डिवाइड कर दीजिए तो थीटा का वैल्यू आपको यहाँ से आ जाएगा। देखिए काटिए आप बारह से काटेंगे तो बारह बारह तिया छत्तीस तीस, ठीक। अब इसको छः पाँच छः तीस, छः दूनी बारह, ये हो जाएगा सोलह पाँच छः अस्सी, मतलब थीटा का वैल्यू कितना आ जाएगा एट्टी डिग्री। आपको निकालना है त्रिज्यखंड चाप, मतलब टू पाई आर थीटा बट्टे थ्री हंड्रेड सिक्सटी। देखिए पाई का वैल्यू पाई ही रखना है, देखिए टू इंटू पाई रेडियस आपको दिया हुआ है सॉरी बारह, थीटा आपका आ गया अस्सी और थ्री हंड्रेड सिक्सटी। देखिए एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, आपका ये हो जाएगा कितना छत्तीस को दो से काटेगा मतलब अट्ठारह, अट्ठारह छः से काटिए छः त्रिक अट्ठारह, छः दूनी बारह, मतलब आठ दूनी सोलह पाई बट्टे तीन आपका सही जवाब होगा। ठीक, देखिए अगला सवाल है, तीन सेंटीमीटर व्यास की शीशे की गोलाकार गेंद को पिघलाया जाता है और तीन गोलाकार गेंद में बदला जाता है, तो इनमें से दो गेंद का व्यास तीन बट्टे दो सेंटीमीटर है और एक का है दो सेंटीमीटर, तीसरे गेंद का व्यास ज्ञात करना है। देखिए क्वेश्चन जब कभी भी क्या होगा, गोलाकार कुछ भी चीज को मेल्ट किया जाएगा तो क्या होगा, उसका वॉल्यूम हमेशा क्या होगा, इक्वल ही होगा। मतलब गोलाकार गेंद है मतलब वॉल्यूम क्या होता है, चार बट्टे तीन पाई आर क्यूब। देखिए चार बट्टे तीन है तो सभी में क्या होगा, सभी गेंद में चार बट्टे तीन कॉमन आएगा, चार बट्टे तीन को हम लोग काट भी सकते हैं, मतलब उसका क्या होगा, रेडियस का सभी, जैसे इधर पहला का गोलाकार गेंद का रेडियस कितना है, तीन बटे दो, तीन सेंटीमीटर व्यास है, तो देखिए तीन बट्टे दो का होल क्यूब, फोर बट्टे थ्री को हम लोग कैंसिल आउट कर सकते हैं, तो तीन बट्टे दो इसका भी व्यास, इसका भी दो से डिवाइड करेंगे तो रेडियस आ जाएगा, मतलब तीन बट्टे चार का होल क्यूब प्लस दो बट्टे दो मतलब एक का होल क्यूब, और थर्ड का रेडियस मान लेते हैं आर इसका होल क्यूब। देखिए तो तीन बट्टे दो का होल क्यूब का मतलब कितना हो जाएगा, सत्ताईस बट्टे आठ इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, सत्ताईस बट्टे चौंसठ plus one is plus R cube. ठीक है, इस रेडियस का वैल्यू आपको निकालना है। देखिए सॉल्व कीजिएगा, देखिए चौंसठ क्या हो जाएगा पूरे में, एलसीएम डायरेक्टली ले लीजिए, देखिए चौंसठ हो जाएगा आपका एलसीएम, तो ये कितना हो जाएगा, twenty seven into eight, twenty seven into eight, फिर माइनस में आ जाएगा कितना, देखिए sixty four plus twenty seven, sixty four plus twenty seven कितना हो जाएगा, नाइन सत्तर ग्यारह और बारह आठ एक नौ, मतलब कितना हो जाएगा नाइन्टी वन। ठीक, ninety one is equal to R cube. बस इसी को आपको सॉल्व करना है। देखिए सत्ताईस को आप आठ से मल्टीप्लाई कीजिए, कितना हो जाएगा, साढ़े छप्पन का छः और आठ तीन सौ इक्कीस माइनस नाइन्टी वन बट्टे चौंसठ। देखिए दो सौ सोलह को नाइन्टी वन से माइनस कीजिए कितना जाएगा, दो सौ में से एक सौ, एक सौ प्लस नौ मतलब एक सौ पच्चीस बट्टे चौंसठ, मतलब आर क्यू की वैल्यू कितना जाएगा, एक सौ पच्चीस बट्टे चौंसठ। तो रेडियस कितना जाएगा आपका, पाँच बट्टे चार। आपको निकालना क्या है, व्यास, मतलब इसको दोगुना कर दीजिए, मतलब पाँच बट्टे दो, पाँच बट्टे दो का मतलब टू पॉइंट फाइव इसका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर अठारह को देखिए, five minus sorry x minus five y बटे x plus five y is equal to seven बटे थर्टीन दिया हुआ है, तो एक्स और वाई का रेशियो का मान निकालना है। देखिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिए और कुछ नहीं करना है इसको, तो thirteen x, thirteen x minus sixty five y is equal to seven x plus thirty five y. देखिए ये कितना जाएगा आपका six x is equal to इधर चल जाएगा तो प्लस में तो हंड्रेड वाई, मतलब एक्स बाई वाई का वैल्यू कितना जाएगा हंड्रेड बटे सिक्स, मतलब फिफ्टी बटे थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा, फिफ्टी बटे थ्री ऑप्शन नंबर दो में दिया हुआ। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का देखिए ट्रिगोनोमेट्री का बहुत ही शानदार सवाल है। साइन का पावर फोर प्लस कॉस का पावर फोर बट्टे one minus two sine square theta into cos square theta. इसमें क्या है, थीटा का वैल्यू या तो जीरो या फिर नाइन्टी पुट कर लीजिए। एक मेथड तो ये हो गया, ठीक है, तो इसमें पुट कीजिएगा तो आपका आंसर वन आ जाएगा। सेकंड मेथड क्या होगा, बेसिक सॉल्व करेंगे। देखिए इसको हम लिख सकते हैं साइन पावर फोर का थीटा को साइन का पावर साइन स्क्वायर थीटा, इसका होल स्क्वायर थीटा तो फोर ही रहेगा, फिर प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इसका भी होल स्क्वायर लिख सकते हैं ऐसे, इसको इतना, और नीचे में जो है उसको तो हमारा रहेगा ही। देखिए ऊपर वाले को हम ऐसे लिख सकते हैं, ऊपर वाले को हम सॉल्व कर रहे हैं। देखिए sine square theta plus cos square theta का whole square minus Two sine square theta into cos square theta इसको लिख सकते हैं। देखिए ये वैल्यू आपका कितना हो जाएगा वन और नीचे में ये रह जाएगा minus two sine square theta into cos square, जो कि क्या है नीचे में वही है, तो दोनों ऊपर और नीचे वाले कैंसिल आउट होकर के आपका आंसर वन दे देगा। तो जो आपके लिए सुटेबल हो उस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में क्या है, एक डीलर अपने माल पर क्रय मूल्य से बीस प्रतिशत अंकित करता है। देखिए सीपी अगर देखिए एक बीस परसेंट का मतलब एक बटे पाँच, मतलब अगर सीपी पाँच है तो मार्क प्राइस कितना हो जाएगा छः रुपया। ठीक है, अंकित मूल्य पे क्या है कि अंकित मूल्य पर पंद्रह प्रतिशत की छूट देता है तो लाभ और हानि निकालना। देखिए ऐसे कर लीजिए आप, सीपी को हंड्रेड ले लीजिए तो मार्क प्राइस कितना हो जाएगा आपको एक सौ बीस, इस पे पंद्रह प्रतिशत छूट देता है, मतलब एक सौ बीस का पंद्रह परसेंट निकालेंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा तीस, ये हो जाएगा साठ, मतलब अठारह प्रतिशत, मतलब अठारह हो जाएगा, मतलब एक सौ बीस में से अठारह रुपया का छूट देने का मतलब कितना होगा एक सौ दो रुपया में इसको बेचा। ये क्या हो जाएगा सेलिंग प्राइस एक सौ दो रुपया। पूछा गया है कितने लाभ होगा और कितने हानि होगा, मतलब देखिए दो रुपया सौ रुपया अगर सीपी है तो एक सौ दो रुपये में बेच रहा है, मतलब दो प्रतिशत का क्या हो जाएगा यहाँ पर लाभ हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन को देखिए ट्वेंटी वन में, निम्न तालिका एक कह टूर्नामेंट में तीरंदाजी के खिलाड़ी के प्रयासों के स्कोर को दर्शाती है। उच्चतम स्कोर करने वाले खिलाड़ी को सर्वश्रेष्ठ घोषित किया जाएगा, तो कौन से खिलाड़ी सर्वश्रेष्ठ है? देखिएगा आप आंकड़े को देखिएगा तो आंकड़े को देखने से समझ में आ जाएगा आपको। सबसे ज्यादा देखिए इसमें क्या है sixty two, sixty five, sixty four दिया हुआ है, sixty nine, seventy, sixty seven. देखिए इस दोनों को देखिए, दोनों में डाटा क्या है, सिर्फ तीनों डाटा क्या है, फर्स्ट सेकेंड और थर्ड का जो स्कोर है सभी में क्या है सेवेंटी सेवेंटी प्लस है। तो इस सभी को तो आप चेक करने से रहे, मतलब सबको बेकार ही चेक करना है, इस दो को सिर्फ चेक कर लीजिए। देखिए दोनों भी देखेंगे तो आप देखिए, देखिए यहाँ पर 75 है, यहाँ पर 77 है और यहाँ पर 74 है। इसमें क्या है मैक्सिमम 74 है, मतलब मैक्सिमम 74, इसका मिनिमम क्या है 74 है। तो मतलब सबसे ज्यादा क्या जाएगा स्कोर किसका होगा, तो प्रीति का होगा। बिना कैलकुलेट किए हुए भी आप इसको एनालाइज करके आप आंसर मार्क कर सकते थे। क्वेश्चन नंबर 22 को देखिए, छह अंक की एक संख्या है जो कि 33 से विभाजित है, 33 से विभाजित है कोई संख्या, यदि उसमें अगर हम चौवन जोड़ देते हैं तो निम्न दी गई संख्या किससे विभाजित होगा। देखिए चौवन है, इसमें तीन कॉमन ले लीजिए तो कितना जाएगा ग्यारह के प्लस सॉरी अठारह। ठीक है, किस संख्या से डिवाइड होगा, तो सिर्फ तीन संख्या से, तीन नंबर क्या है वह तीन से वह डिवाइड हो सकती है। ठीक है, तो इसका answer option number A correct होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री को देखिए, मनी जो है lent on the simple interest after the twelve years it was its simple interest कहता है three point five of the money. ठीक है, रेट, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको निकालना है। देखिए आपको सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, अगर पी है, ठीक है, अमाउंट, अगर रेट आपको आर दिया हुआ है, समय बारह साल है, वो तो हंड्रेड हो जाता है, तो क्या हो जाता है ये थ्री बट्टे फाइव इंटू पी। ठीक, ये हो जाता है थ्री टाइम्स ऑफ जो मनी, मनी अगर हम लोग पी लिए हैं तो थ्री बट्टे फाइव इंटू पी। देखिए पी से पी आपको ऐसे ही कैंसिल हो जाएगा। देखिए तीन से काटिए इसको चार बार में, ठीक है, चार से इसको काटिए पच्चीस बार में, ठीक है, पच्चीस इसको काटिए पांच बार में, मतलब रेडियस आप आर कितना जाएगा आपका पाँच प्रतिशत, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना जाएगा आपका पाँच परसेंट आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस को देखिए, बहुत ही शानदार सवाल है, इसको आप ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि धावक ए और धावक बी 800 मीटर लंबाई की एक वृत्ताकार पथ पर 18 किलोमीटर की दौड़ते हैं, की दौड़ दौड़ते हैं। दोनों क्रमशः 200 सेकंड और 250 सेकंड में एक चक्कर पूरा करते हैं। तो दौड़ प्रारंभ होने के कितने समय बाद तेज धावक धीमे धावक धावक से आखिरी बार मिलेगा। देखिए क्वेश्चन को समझिए, क्वेश्चन में क्या कहा गया है, एक वृत्ताकार पथ है, ठीक है, जिसकी लंबाई कितनी है, 800 मीटर दी गई है, ठीक है। 800 मीटर की एक वृत्ताकार पथ है, इस पे क्या है टोटल 18 किलोमीटर चलना है। 18 किलोमीटर को हजार में कन्वर्ट किया, अठारह हजार बट्टे आठ सौ, मतलब कितना राउंड इसको लगाना पड़ेगा, तो अब इसको के लिए चार से डिवाइड किया पैंतालीस बट्टे दो राउंड, मतलब पैंतालीस बट्टे दो राउंड पूरा करेगा तब जाके इसको 18 किलोमीटर की दूरी पूरी हो पाएगी। अब कहा गया है दोनों क्रमशः 200 सेकेंड और 250, पहले धावक क्या है 200 सेकेंड में एक चक्कर लगाता है, दूसरा धावक क्या है 250 सेकेंड में एक चक्कर लगाता है, ठीक है। तो पूछा गया है क्या क्वेश्चन में हमें कि जो दोनों धावक दौड़ता है आखिरी बार कब मिलेगा, अगर पहली बार कब मिलता है, जब इस दोनों का हम लोग एलसीएम ले लेंगे, जिस दोनों के समय का एलसीएम, तो क्या होगा उतने बार में, मतलब फर्स्ट टाइम उस समय के बाद मिलेगा। मतलब देखिए 200 सेकंड 250 सेकंड का एलसीएम कितना हो जाएगा, 1000 सेकंड, ठीक है। तो 1000 सेकंड के फर्स्ट टाइम कितना मिलेगा, 1000 में सेकंड में मिलेगा। सेकंड टाइम कब मिलेगा, 2000 में सेकंड में। थर्ड टाइम कितने कब मिलेगा, 3000 में सेकंड में। फोर्थ टाइम कितना मिलेगा, 4000 में सेकंड में। इस तरह से सीक्वेंस चलता रहेगा। लेकिन हमको ये निकालना है कि लोग कितने राउंड मारेगा। देखिए टोटल क्या है, इसको चार पैंतालीस बट्टे दो राउंड इसको पूरे लगाना है। तो देखिए दो राउंड लगाने के लिए कितना लगेगा, आप इसको देखिए, देखिए चार सौ पैंतालीस बट्टे दो इंटू दो सौ, ठीक है, इसको मतलब ये हो जाएगा आपका हंड्रेड, मतलब पैंतालीस सौ सेकेंड क्या होगा, जो कम जो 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 फास्ट दौड़ता है उसको लगेगा। सेकेंड वाले को कितना लगेगा, पैंतालीस बट्टे दो इंटू दो सौ पचास, इसको काट लीजिएगा तो कितना हो जाएगा आपका एक सौ पच्चीस, ठीक है। तो इतना समय 125 को 45 से आप मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये पाँच चार से ऊपर चला जाएगा, पाँच चौका अड़तालीस, ठीक है। ये जो स्लो जो फास्ट जो दौड़ता है ये कितना हो जाएगा, चार पैंतालीस सौ सेकंड तक ये दौड़ता रहेगा। उसके बाद क्या होगा, सेकंड जो दौड़ रहा है उससे अब कभी लास्ट में मिल नहीं पाएगा, ठीक है। तो 4500 सेकंड तक दौड़ने के लिए देखिए पहला बार कितना मिलेगा, एक हज़ार में मिलेगा, फिर दो बार दो हज़ार में, फिर तीन हज़ार में, फिर चार हज़ार सेकंड के बाद ये लोग क्या हो जाएगा, मिल जाएगा। उसके बाद ये क्या है, कभी नहीं मिल पाएगा, क्योंकि क्या होगा, इसका दौड़ खत्म हो जाएगा, ये दौड़ता रहेगा, लेकिन क्या होगा, इसका दौड़ खत्म हो जाने के कारण सिर्फ क्या है, चार हज़ार सेकंड के बाद ये लास्ट टाइम मिलेगा, फिर उसके बाद कभी भी नहीं मिल पाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हुआ। काफी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था, इसको आप समझ गए होंगे तो लाइक कर दी कर दीजिएगा वीडियो को। अगर फिर भी दिक्कत रहा होगा तो कमेंट कीजिएगा, हम समझाने के। देखिए हमारा आखिरी सवाल है, दी गई आकृति में यदि एडी और बीसी परपेंडिकुलर दिया है, एसी का वैल्यू दिया हुआ है आपका, एसी का वैल्यू ये दिया हुआ है, सीडी का वैल्यू आपका दिया हुआ है, बीसी का वैल्यू बीसी आपका ये हो गया, इसका वैल्यू दिया हुआ है, एंगल डी ए सी का वैल्यू दिया है, एंगल बी का वैल्यू दिया है। आपको निकालना देखिए cos cos six six by cos x, देखिए कॉस एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, एक्स ये हुआ, कॉस एक्स का वैल्यू क्या होता है, आधार बट्टे कर्ण, आधार कितना हो जाएगा, अगर एंगल एक्स ये है, आधार कितना हो जाएगा आपका ए डी, ए डी का वैल्यू आपको निकालना है। देखिए ए सी दिया हुआ है, सी डी दिया हुआ है, देखिए दस और ए डी क्या हो जाएगा, देखिए ये अगर ट्रायंगल है ए सी डी राइट एंगल में तो क्या हो जाएगा, ए डी का वैल्यू कितना होगा, छब्बीस है दस है, छब्बीस का स्क्वायर माइनस दस का स्क्वायर मतलब चौबीस आपका आ जाएगा ए डी, या फिर छब्बीस चौबीस दस, ये क्या था ट्रिपलेट बनता है, ए डी का वैल्यू आपका आ जाएगा चौबीस, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, आधार आपका आ गया चौबीस बट्टे कर्ण इसका कितना है ए सी, ए सी का वैल्यू कितना दिया है आपका छब्बीस दिया हुआ है, ठीक है, माइनस फाइव बट्टे कॉस वाई, देखिए कॉस वाई में क्या हो जाएगा ए डी बट्टे ए डी तो हो गया लंब डी बी, डी बी का वैल्यू कितना है, डी बी का वैल्यू आपका नहीं दिया हुआ है शायद, डी बी का वैल्यू नहीं दिया, देखिए बी सी का वैल्यू दिया हुआ है आपका कितना है, बी सी का वैल्यू दिया है आपका बयालीस और सी डी का वैल्यू दिया है दस, तो डी बी का वैल्यू कितना आ जाएगा आपका बयालीस माइनस दस, देखिए तो डी बी का वैल्यू आपका आ जाएगा बत्तीस, ठीक बत्तीस, तो मतलब कॉस वाई मतलब बत्तीस और कर्ण इसके ए बी कितना हो जाएगा, देखिए ये बत्तीस है और ये और ये कितना है ए डी का वैल्यू आपका चौबीस, बत्तीस चौबीस, तो रूट अंडर क्या हो जाएगा बत्तीस का स्क्वायर दस सौ चौबीस प्लस पाँच सौ छिहत्तर मतलब सोलह सौ, मतलब आपका एस ए बी आ जाएगा कितना चालीस, तो चालीस लिख लीजिए plus eight into ten Y, ten Y का मतलब ये टेन वाई मतलब ए डी बट्टे डी बी, आपका ए डी का वैल्यू दिया हुआ है चौबीस और डी बी का वैल्यू आपका आ गया है बत्तीस, बस इसी को आपको सॉल्व करना है और आपका आंसर जाएगा। देखिए इसको काटिए, चार से काट लिए, चार छः चौका चौबीस, डायरेक्ट कट जाएगा ये, ये हो जाएगा दो और ये हो जाएगा आपका तेरह, ठीक है। देखिए आठ से डायरेक्ट कीजिए, आठ चौका बत्तीस, आठ पाँच छः चालीस, आठ चौका बत्तीस छः, ये हो जाएगा आपका छः, मतलब आपका यहाँ पर कितना आ जाएगा तेरह बट्टे दो, तेरह बट्टे दो माइनस पच्चीस बट्टे चार प्लस छः, इसको आप ऐसे लिख लीजिए छब्बीस बट्टे चार, छब्बीस बट्टे चार और ये कितना हो जाएगा चौबीस बट्टे चार। देखिए चार आपका एलसीएम, देखिए ये कितना है आपका छब्बीस माइनस पच्चीस, एक प्लस चौबीस मतलब चौबीस एक पच्चीस, पच्चीस बट्टे चार आपका ऑप्शन नंबर चार में दिया है। इस तरह से आपके पच्चीस के पच्चीस सारे सवालों को हमने सॉल्व करवा दिया है। उम्मीद है आप लोगों की वीडियो पसंद आया होगा और आपके लिए यह बेनिफिशियल हुआ है। तो अगर आप इस चैनल पर नए थे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक कर दे। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।